हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी चैनल दा फैक्टो हिंदी में तो क्या आलचाल है जनाब उम्मीद करता हूं कि सब खैरियत से होंगे दोस्तों आज हम आपके लिए एक बेहधी रोचक और ज्यानवर्धक जानकारी लेकर आए हैं दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि हमारी प्रिथवी की उत्पत्ती कैसे हुई या प्रिथवी पर जीवन कैसे संभा हुआ या मानव जाती की उत्पत्ती कैसे हुई या फिर ये कि उस समय लोग संभो कैसे करते होंगे अगर नहीं पता तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं दोस्तो आज में आप सभी को पृत्वी और उससे जुड़े मानव जीवन की उत्पत्ती के बारे में कई बाते बताने जा रहा हूं तो दोस्तो बने रहेगा वीडियो के आखिर तक हमारे साथ दोस्तो पृत्वी की उत्पत्ती के बारे में वेग्यानिक धारना ये है कि तकरीबन पांच बिलियन साल पहले कई गैसों के एक साथ मिलने से भैंका धमाका हुआ इस कारण बहुती बड़ा एक आख का गोला बन गया जिसे वर्तमान में हम सूर कहते हैं धमाका इतना तेज था कि इसके आसपास चारों और धूल के कण फैल गए और गृत्वा करशन बल के कारण ये छोटे छोटे कण पत्थर के टुकणों के रूप में बदल गए कई वर्षों के अंतराल के बाद ये करण आपस में जुडने लगे और एक समय के बाद सौर मंडल के उत्पत्ती हुई दोस्तों इस प्रकार लाखों वर्षों के पश्याद गृत्वा करशन के कारण पत्थर और चट्टाने आपस में जुडने लगी इस प्रकार से धर्ती का जन्म एक आग के गोले के रूप में हो रहा था वैग्यानिक अवधार्णा के मुताबिक 4154 बिलियन साल पहले पृत्वी का तापमान 1200 डिग्री सिल्सियस था ऐसे समय पर धर्ती पर केवल उबलता हुआ लावा चटाने और कई जहरीली गैसे हुआ करती थी ऐसे में प्रित्वी पर जीवन का होना असंभव था दोस्तों धर्ती पर जीवन के सियात्रा के दौरान अब तक 318 बिलियन वर्ष पहले पानी के उत्पत्ती हो चुकी थी प्रित्वी पर लागातार जौला मुखी फट रहे थे और साथ ही साथ उलका पिंडो की बारिश भी हो रहे थी धर्ती पर पानी और नमक के साथ ही उलका पिंडो द्वारा अन्य पदार्थ भी आ रहे थे जिसमें कार्बन और आमिनो एसेड जैसे पदार्थ थे ये पदार्थ हर जीव जन्तू और पौथों में मौजूद होते हैं उलका पिंडो की इतने उचाई से किरने की बज़े से ये पानी की गहराई में चले जाते थे जहां पर सूरी की किरनों का पहुँचना लगभग संभव था बाद में उलका पिंड ठंडे होकर पानी में जमने लगे इसके बाद ये एक प्रकार से चिमनीओ का आकार लेने लगे और जौला मुखी की दरारों में पानी आ जाने से चिमनीओ से धुआ निकलने लगा जो बाद में एक प्रकार के chemical soup का रूप ले लेता है इस वजे से धर्ती पर माइक्रोस्कोपिक जीवन की शुरुआत हुई और पृत्वी पर सिंगल सेल बैक्टिरिया की उत्पत्ती हुई दोस्तों धर्ती की उत्पत्ती के दोरान जब समुद्र की निचली सतहों पर पौधे और पत्ते उग रहे थे और इन पर जीवित बैक्टिरिया पैदा हो रहे थे वैग्यानिक भाषा में इन्हें स्ट्रोमेलाइट कहा जाता है यह अपना भोजन सूर की किर्णों से बनाते हैं और इस प्रक्रिया को वैग्यानिक प्रकाश संसुलेशन कहते हैं प्रकाश संचिलेशन प्रक्रिया में सूर की किरने कारबन डायोकसाईड और पानी को ग्लूकोज की रूप में परिवर्दित कर देती हैं इसके साथ ये प्रक्रिया में सहुत्पात की रूप में औक्सिजिन गैस होती है जो मनुश्ण के लिए प्राणवायू है समय के लंबी प्रक्रिया के बाद समुद्रों में ऑक्सिजिन गैस भर गई और इसके कारण पानी में मौझूद लोहे को जंग लगने लगी और इसी वज़े से लोहे कास्ते तो सामने आया एक लंबे अंतराल के बाद ऑक्सिजिन गैस समुद्र की सतों पर आने लगी जिससे की जीवन संभा हुआ दोस्तों धर्टी पर जीवन चार अरब साल पहले शुरू हुआ था माना जाता है कि जीवन की एक कोशिका वाले जीव से समुद्र में इसकी शुरूआत हुई मगर वेचल नहीं सकते थे दोस्तों प्रातत्तों वेताओं का अनुमान है कि धर्टी पर सबसे पहले मानाव जैसे लोग आज से लगभग त्रेपन लाख वर्ष पूरु प्रकट हुए धीरे धीरे कई प्रकार के मानाव धर्टी पर अस्तितु में आये परन्तु कुछ समय के पशात वो लुप्त हो गई आज का मानाव लगभग दो लाख साल पहले धर्टी पर अस्तितु में आया था मानाव जीवन के इस लंबे काल में मनुष्य पौधे और जड़ें खाकर रत्वा शिकार करके अपना पेट पालते थे दोस्तो मनुष्य जाती स्तंधारी वग से संबंधित है मनुष्य नर्वानर वग से संबंध रखते हैं नर्वानर स्तंधारी जीवों में उन वर्गों से संबंध रखते हैं जोकी पूर्ण विक्सित तथा बुधिमान हैं मनुष्य बंदर तथा लंगूर इसी वग से सम्मंध रखते हैं, उनके शरीर पर बाल होते हैं, उनके दाथ कई प्रकार के होते हैं, उनके शरीर के तापमान में स्थिर्ता होती है दोस्तों 28 से 30 लाख साल पहले इन नर्वानरों में एक और सम्हूत बन हुआ, जिनको मनुष्य परिवार के पशियु अथ्वा महावानर कहा जाता है, इन में वन मानुष भी सम्मले थें, मनुष्यों तथा नर्वानरों में अनेक समानताएं पाई जाती थी आरंब एक मनुष्य का सिर बहुती छोटा और पीछे की ओर जोगा हुआ था, उनके शरीर पर घने बाल होते थे, वे बोल नहीं सकते थे, परंतु समझने योग ध्वनी निकाल सकते थे, वे भ्रमड कारी थे और भोजन की तलाश में जगह जगह घूमते रहते थे, आरंब में वे पशुओं की भाती चार टांगों पर चलते थे, परंतु समय बीतने पर वे सीधे खड़े होकर हाथों का प्रयोग करने लगे, दोस्तों आदिमानव की उत्पत्ती सवप्रथम लगभग 12-20 लाख साल पहले अफ्रीका में हुई, परंतु कई इतिहासकारों का विच जाता है, क्यूंकि इस काल में मनुष्य हथियार बनाते थे, दोस्तों 3 लाख वर्ष के अफशेशों से पता चलता है कि नारमफिक मनुष्यों के अस्थी पंजर, वर्तमान मनुष्य के अस्थी पंजर के आकार जैसे ही थे, होमो सैपियन मनुष्यों की खोपड़ी, होमो आगी की ओर चुकी हुई थी इस से मस्तिश का आकार बठने के लिए स्थान की गुंजाईश थी इस काल का मनुश्य शिकार द्वारा भोजन इकठा करता था वो पत्थरों के वाजारों सुईयां तथा हड्डियों से मशली पकड़ने के काटे बनाता था वे जानवरों की चम मनी के नियंडर घाटी से लिया गया था जहां सी नियंडर थल मानव के अस्ति पंजर प्राप्त हुए थे या अरंभिक मनुशिकी आने जातियों से भिन था वो अधिक लंबे मजबूत तथा शक्तिशाली थे ऐसा प्रतीत होता है कि वो उस समय के अनुसार बहुत विक्सि रखते थे नियंडर थल काल की कब्रिस्तान के स्थान पर की गई खोजों से ऐसा प्रतीत होता है कि वे मृतक शरीर को रंगों से सजाते थे वे प्रथम मनुशि थे जो की मृत्तिव के पश्याद जीवन के संबंध में सोचते थे इस समय तक मनुश्य एक कुशल शिकारी त परंतु उनके पास परियाप्त मात्रा में भोजन, पदार तथा शरन स्थल थे इन में बहुत से मनुश्यों के आयू बहुत लंबी थी यूरप में रहने वाले होमो सेपियन को क्रोमैगनन कहा जाता है क्रोमैगनन मानव हिम्युक की कठोर सथ रितू से सुरक्षा के लिए स्थाई निवास स्थान बनाते थे, गर्मियों में वो तंबूओं में रहते थे और पशु पालते थे, सर्दियों में वो बर्फ की जोपडियों में रहते थे, जो की व्रक्षों की शाखाओं तथा बड़ी बड़ी मोटी हड़ियों से बनी होती थी, और उपर से जानवर एस्थान होते थे दोस्तो हमारी पृथ्वी करोणों साल पुरानी है पर उद ही श्बानी के पूर्वच बंदर के खास प्रजाती हुआ करती थी जब आदी मानव हुआ करते थे तब चारों तरफ जंगल ली जंगल था आदी-मानव का जीवन बहुत मुश्किल भरा होता था जंगल के जानवरों की तरहे आदि मानव भी अपना जीवन वेतीत करते थे आदि मानव जानवरों से डरते थे उनका डरना स्वभाविक भी था क्यूंकि उनके पास कोई हत्यार नहीं था जिससे कि वो अपनी सुरक्षा कर सके दोस्तों हर आदि बचाना भी एक मुश्किल काम था दिन में वे असानी से अपनी रक्षा कर लेते थे और रात में अपनी रक्षा के लिए गुफ़ा या फिर पेडों में सोते थे दोस्तों जानवरों की मारने और जड़ों की खुदाई के लिए केवल हाथ ही काफी नहीं थे। ऐसे कार के लिए आदिमानव लकड़ी को पत्थर की सहायता से नुकिला करके खुदाई और शिकार करने लगे। मजबूत चमडी वाले जानवर और लकडी को काटने के लिए नुकिले पत्थर का इस्तेमाल करते थे इन ही पत्थरों और लकडी की सहायता से आदिमानाव हथियार बनाने लगे दोस्तों आदी मानव ने सबसे पहले कुलहाडी बनाई जो कि आदी मानव के लिए बहुत बड़ी उपलब्धी थी ऐसे ही धीरे धीरे पत्थरों के सहायता से बहुत सारे आजार बनाने लग गए वो इस समय के सबहता आदी मानव का पाशान काल कहलाई आदी मानव अधिकता जंगलों में आग लगा देखते थे परन्तु उनको समझ नहीं आता था कि ये क्या है आग को आदी मानव सबसे जादा खतरनाक समझते थे क्योंकि आग से जंगल के सभी जानवर चाहे वो शेर हो या हाथी सब डरते थे दूस्त में एक बार आदी मानव ने गौर किया कि आग पानी के संपर्क में आते ही नश्ट हो जाता है फिर आदी मानव आग से बचने के लिए नहरों और तालाबूं की और भागते थे पत्थर से पत्थर टकरा कर आदी मानव आग उत्पन करना भी सीख जाते हैं आग आदी मानव के लिए बहुत बड़ी खोश थी क्योंकि आग से रात के अंधेरे मुझाला मिलता था आग से जानवरों को वो डरा भी सकते थे मास को भून कर खाने लगे ठंड में आग से शरीर को गर्म करते थे त्यादी आदी मानव पशुओं की तरह नंगे रहते थे समय के साथ आदी मानव अपने शरीर को पत्तियों से ढखने लग गए और आगे चलकर आदी मानव ने जानवरों की एक हाल से अपने शरीर को ढखना शुरू कर दिया दोस्तों जानवर की हड़ियों और दाच से आदिमानव हतियार भी बनाते साथ ही साथ इनका भूशन बना कर पहनते थे दोस्तों मानव इतिहास की पहली खोज आग की मानी जाती है आदिमानव ने पत्थरों के टकराने के बाद आग को जलाना सीखा जिन से स्वेम की जानवरों से सुरक्षा में मदद मिलने के साथ ही भोजन पकाने में भी वो काम आई कालांतर में इन्होंने अपनी रक्षा तथा भोजन के प्रबंद की सुविधाओं के लिए कृशी, कर्म तथा पहिये का विश्कार कर दिया इस तरह आदिमानव का जीवन बेहत कठनाईयों से भरा हुआ था, जीवन निर्वहन में सुविधा के कोई साधन नहीं थे जीवन रक्षा के लिए उन्होंने सरप्रथम, पत्थर के तथा बाद में तावे के हत्यारों का निर्मान किया संबह तो आदिमानव द्वारा खोजी गई प्रथमधातू तावा ही थी, जिससे उन्होंने अन्य जीवन उपयोगी यंत्रों का निर्मान किया और जिनमें कृशी औजार भी शामिल थे दोस्तों आदिमानव अपनी जीवन की सुरक्षा के कारण ही समुह में रहा करते थे उनकी जीवन का सबसे बड़ा खत्रा जंगली जानवर थे, जिनसे वे मिलकर बचाव करते थे दुनिया के विभिन्ने देशों में आदी मानव की जीवन से चुड़े अस्थिक अंकाल प्राप्त हुए हैं, जिससे उनके आयू के बारे में अनुमान लगाने में सहायता मिली है। मानव विकास की यात्रा का प्रारमविक बिंदू आदी मानव ही हैं, जिन्हें आज की जीवन शेली में असा भी माना जाता है। उनके जीवन का एक ही धेर रहता था अपने पेट का निर्वहन करना तथा जंगली जानवरों से बचाओ करना इस कारण वे समुह में रहने लगे। मानव की यही समुहिक सुरक्षा का स्वभाव परिवाज तथा समाज की रूप में देखने को मिलता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा एपिसोड पसंद आया हुगा। साथ ही दोस्तों अगर आपको इस वीडियो पर कोई राय देनी है तो आप हमें कॉमेंट करके अपना फीड़बेक दे सकते हैं। हमें आपके कॉमेंट्स का इंतिजार रहेगा। दोस्तों अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि हम आपके लिए रोज ही इस तरह की वीडियो बनाते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई देखनी के लिए शुक्रिया।